Hello friends, welcome back to the channel. और देखिए आज की इस वीडियो में हमारा टॉपिक है methods of valuation of goodwill. तो टोटल यहाँ पे अगर मैं बात करती हूँ गुडविल की वैल्यू निकालने के लिए फाइव मेथड्स है, जिसमें से दो मेथड मैंने आपको करा दिया करा दी है, एवरेज मेथड और सुपर प्रॉफिट मेथड। आज की वीडियो में हमारे जो तीन मेथड और बचे हुए हैं, कैपिटलाइजेशन मेथड, इसके बाद आपका परचेज कंसिडरेशन और फिफ्थ मेथड आपका एन्युटी मेथड। तो तीनों ही मेथड को मैं आज की वीडियो में कंप्लीट करा दूंगी। तो इसी के साथ ही आपका जो ये टॉपिक है methods of valuation of goodwill, ये कंप्लीट हो जाएगा और इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चाहो तो आप लास्ट ईयर का जो पेपर है उसको उठा के देख लीजिए। आपका स्टेट की अगर मैं बात करती हूँ तो यहाँ से आपका क्वेश्चन आ रखा है, बेसिकली वहाँ पे मैचिंग में दे रखा है क्वेश्चन कि वहाँ से आपको मैचिंग करना है, ठीक है। ऐसे दे रखा कि भी नॉर्मल प्रॉफिट है, सुपर प्रॉफिट है, और फिर उनका कुछ डेफिनेशन दे रखी है कि भी कौन सा इनमें से नॉर्मल प्रॉफिट रहेगा, कौन सा आपका सुपर प्रॉफिट रहेगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है। और कई बार यहाँ से आपसे वैल्यू निकालना भी पूछ लिया जाता है कि भी जो गुडविल है उसकी वैल्यू निकालिए। तो ये दो मेथड मैंने आपको करा दी है, ठीक है, एवरेज और सुपर प्रॉफिट मेथड। तो अगर आपने अभी तक इनको नहीं किया है तो प्रीवियस वीडियो मेरी देखिए, तो प्रीवियस वीडियो में मैंने दो मेथड कराए हैं और आज मैं कराऊंगी आपको कैपिटलाइजेशन मेथड। तो देखिए अगर मैं बात करती हूँ कैपिटलाइजेशन मेथड की, तो कैपिटलाइजेशन मेथड के अंदर जो हमारा वैल्यूएशन ऑफ गुडविल है उसको दो तरह से निकालते हैं। दो तरह से कैसे निकालते हैं, या तो हम कैपिटलाइजेशन कर लेंगे एवरेज प्रॉफिट का, ठीक है, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट, या फिर हम जो सेकंड है, फर्स्ट हमारा ये और सेकंड है capitalisation of super profit method, capitalisation of, ठीक है, capitalisation of super profit method. तो दो तरह से हम क्या निकाल सकते हैं, वैल्यू है जो गुडविल की निकाल सकते हैं। तो इसमें अगर मैं बात करती हूँ capitalisation of average profit method, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, जो एवरेज प्रॉफिट है ना, तो उसके बेस पर हम कैपिटलाइजेशन कैपिटलाइजेशन वैल्यू निकाल लेंगे कि भाई हाँ ये एवरेज प्रॉफिट अर्न करने के लिए कम से कम जो ये फर्म है, जो ये बिजनेस है, इसकी इतनी कैपिटल होनी चाहिए। तो एवरेज प्रॉफिट अर्न करने के लिए इतनी कैपिटल होनी चाहिए। और इसी के साथ ही क्वेश्चन में आपको ना एसेट्स गिवन मिलेगी कि भाई नेट एसेट्स इतनी है, तो यहाँ से जो डिफरेंस निकल के आएगा कि भाई जो आपका जो इतनी होनी चाहिए लेकिन आपकी इतनी नहीं है, ठीक है, तो वहाँ पे हम डिफरेंस लेंगे। मैं आपको फॉर्मूला बताती हूँ तब आपको अच्छे से क्लियर होगा। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट के अंदर सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, कैपिटलाइजेशन करेंगे हम एवरेज प्रॉफिट का। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ऐसे ही आप लिखोगे कैपिटलाइजेशन ऑफ, मैं शॉर्ट में लिख देती हूँ, समझ लेना आप लोग, ठीक है। Capitalisation of average profit is equal to हमारा क्या आएगा, एवरेज प्रॉफिट हम लेंगे, जो भी एवरेज प्रॉफिट क्वेश्चन में गिवन होगा, और उसके बाद हम क्या करेंगे, multiply by hundred divided by normal rate of return आपकी गिवन रहेगी, ठीक है। Average profit multiply by hundred upon normal rate of return. तो यहाँ से क्या निकल के आ जाएगा, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट आपका आ जाएगा। अब हमें क्या निकालना है, गुडविल। तो अब हम गुडविल कैसे निकाल लेंगे कि जो हमारा यहाँ पे कैपिटलाइजेशन वैल्यू आई है, जो हमारी कैपिटलाइज्ड वैल्यू आई है ऊपर, ठीक है, ये हम लिखेंगे और इसमें से हम क्या माइनस कर देंगे, जो भी हमारी क्वेश्चन में गिवन होगी नेट एसेट, तो जो भी नेट एसेट्स हमारी गिवन होगी उसको हम माइनस कर देंगे। तो माइनस करने के बाद यहाँ पे जो वैल्यू निकल के आएगी वो किसकी वैल्यू निकल के आएगी, गुडविल की वैल्यू निकल के आएगी। तो आपको क्या करना है, आपको जो क्वेश्चन है उनको सोल्व करके देखिए आप, ठीक है। मैंने आपको जैसे कंसेप्ट आपको मैंने बता दिया है, ठीक है, बेसिक्स आपको बता दिया, तो आप जो क्वेश्चन उनको लगा के देखिए इस तरह से आप, और आप इजीली अपनी जो गुडविल है उसकी वैल्यू निकाल सकते हो। जो नेक्स्ट मैंने आपको क्या बताया, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट, तो इसको मैं यहाँ पे रब कर देती हूँ। तो देखिए अगर यहाँ पे मैं बात करती हूँ कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट, तो यहाँ पे हम गुडविल यहाँ पे डायरेक्ट ही हम निकाल देते हैं, ठीक है। डायरेक्ट ही कैसे निकालते हैं, जो गुडविल होगी वो कैसे निकलती है, जो सुपर प्रॉफिट होगा या तो क्वेश्चन में गिवन होगा, अगर गिवन नहीं है तो फिर आप निकाल सकते हो। सुपर प्रॉफिट मैंने आपको निकालना बता ही दिया। गुडविल क्या होगी, सुपर प्रॉफिट मल्टीप्लाई बाय वही जो मैंने अभी यहाँ पे किया था hundred upon normal rate of return, तो यहाँ से आपकी डायरेक्ट ही क्या निकल के आ जाएगी, गुडविल की वैल्यू निकल के आ जाएगी। तो ये हमारे बेसिकली कैपिटलाइजेशन मेथड जिसके अंदर हमने कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट किया और capitalisation of super profit method का यूज किया, और इस तरह से हमने दो तरह से जो गुडविल है उसको हमने निकाल दिया थर्ड मेथड के, ठीक है, अंदर। नेक्स्ट है हमारा फोर्थ मेथड, ये अभी मैं ऊपर लिखती हूँ फोर्थ मेथड, नहीं चलिए मैं यहीं पे लिख, इसको सारे को रब कर देती हूँ और अब मैं आपको बताती हूँ फोर्थ मेथड। टोटल मैंने आपको फाइव मेथड बताया है, तो फोर्थ मेथड है हमारा परचेज कंसिडरेशन, ठीक है। फोर्थ मेथड हमारा क्या है, परचेज कंसिडरेशन। तो देखिए ये हमारा परचेज कंसिडरेशन मेथड, तो इसके अंदर हम बेसिकली जो गुडविल है, गुडविल की वैल्यू है उसको कैसे निकालते हैं, इसमें जो गुडविल रहेगी तो देखिए इसमें डायरेक्ट ही निकल के आ जाएगी, ये एक मिनट रुकिए, इसमें गुडविल हमारी डायरेक्ट ही निकल के आ जाएगी। क्या जो भी परचेज कंसिडरेशन रहेगा, पीसी का मतलब है यहाँ पे परचेज कंसिडरेशन, उसमें से हम माइनस कर देंगे नेट एसेट, ठीक है, उसमें से हम माइनस कर देंगे नेट एसेट्स। अभी ये परचेज कंसिडरेशन क्या है, तो देखिए परचेज कंसिडरेशन क्या है कि भी जो अगर हम जो फर्म है, जो बिजनेस है, अगर उसको परचेज करेंगे ना तो उसकी वैल्यू हमारी ये निकल के आई है। तो जो वैल्यू निकल के आई ना, कहीं ना कहीं ज़्यादा वैल्यू, जैसे कोई फर्म है वैसे तो बोलते हैं कि भाई इसकी जो नेट एसेट्स है ना, नेट एसेट्स तो है बीस लाख की इसकी, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो, जो परचेज कंसिडरेशन है वो बना है पच्चीस लाख रुपए। तो यहाँ पे ये जो पाँच लाख रुपए ज़्यादा बने हैं ये सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से बने, गुडविल की भी पाँच लाख रुपए की उसकी क्या गुडविल, तो यहाँ से गुडविल की वैल्यू आप निकाल सकते हो। तो क्वेश्चन में आपको परचेज कंसिडरेशन भी गिवन होगा और नेट एसेट्स भी गिवन होगी। अगर नेट एसेट्स आपकी गिवन नहीं है तो नेट एसेट्स आप निकाल सकते हो, ठीक है, वैसे तो गिवन रहेगी लेकिन फिर भी अगर बाई चांस नेट एसेट्स हमारी गिवन नहीं है तो उसको हम कैसे निकाल देंगे कि जो भी हमारी एसेट्स है टोटल उसमें से हम जो लाइबिलिटीज़ है उसको माइनस कर देंगे, तो यहाँ से हमारी क्या निकल के आ जाएगी, नेट एसेट्स हमारी, यहाँ तर, एक तरह से जो कैपिटल वाला ही केस हो गया है तो ठीक है, ये निकल के आ जाएगी। तो ये हमारा परचेज कंसिडरेशन। नेक्स्ट हमारा फिफ्थ मेथड जो कि हमारा एन्युटी मेथड, ठीक है। फिफ्थ मेथड क्या है, एन्युटी मेथड।
जिसमें हम क्या निकालते हैं, जो गुडविल है गुडविल की वैल्यू निकालते हैं। तो इसमें हम बेसिकली क्या करते हैं, एन्युटी मेथड में सुपर प्रॉफिट हम इसके अंदर लेंगे। देखिए इसमें गुडविल निकालने का फॉर्मूला क्या रहेगा कि भाई आपका सुपर प्रॉफिट, सुपर प्रॉफिट आप लोगे और उसकी मल्टीप्लाई करोगे, आपको ना एक एन्युटी वैल्यू गिवन होगी, ठीक है, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी यहाँ पे लोगे आप, ये आपको क्वेश्चन में ही गिवन मिलेगी, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी। तो इस तरह से आप इजीली क्या कर दोगे, सुपर प्रॉफिट अगर क्वेश्चन में गिवन नहीं है तो आप निकाल लोगे, ठीक है, और गिवन है तो और अच्छी बात है, प्रेजेंट वैल्यू आपको यहाँ पे एन्युटी की गिवन रहेगी तो उसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो हम गुडविल निकाल देंगे। तो ये थे आज के वीडियो में हमारे पांच मेथड। तो देखिए इनके ना अब आपको क्या करने हैं, क्वेश्चन इनके सोल्व करके देखिए। अगर आप बोलते हो तो मैं भी आपको इनका एक एक क्वेश्चन करा के दिखा दूंगी, क्योंकि आप सभी को पता है टाइम तो ज़्यादा है नहीं, ठीक है, टाइम आप लोगों के पास भी नहीं है और मेरे पास भी ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पे अगर फिर इनको पूरा ज़्यादा ही हम डिटेल में जाएंगे तो फिर इस तरह से जो सिलेबस है वो शायद आप लोगों का कंप्लीट ना हो पाए। क्यों? क्योंकि बीस दिन ही बचे हुए हैं। लेकिन अगर आप फिर भी बोलते हो कि मैम कम से कम एक क्वेश्चन तो करा ही दो हर एक मेथड का, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, तो मैं आप लोगों को हर एक ये पांच मेथड मैंने आपको कराए हैं, पांचों ही मेथड का एक एक क्वेश्चन आपको करा दूंगी। तो कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, और जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर कीजिए। जो कॉमर्स के स्टूडेंट है तो कॉमर्स के स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंचनी चाहिए, और स्पेशली जो अभी स्टेट की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, ताकि सभी बच्चों का जो सिलेबस है वो अच्छे से कंप्लीट हो जाए और जितना हो सके। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.